नमस्कार मित्रो मैं आज फिर आगया मलियाबाद की एक ऐसी नरसरी में जहां पर मैं आज आपको दिखाऊंगा कि ऐसे इसी ब्राइटी दिखाऊंगा और ऐसे इसे पोधे दिखाऊंगा जो गमले में लगे हुए जिनके आप कभी सोच नहीं सकते थी गमले में ऐसे निबू में और यह जमीन में लगा हुआ पोधा है हज्यारों की संख्या में इसमें निबू लगे आये मैं आपको मिलवाता हूं ऐसी नरसरी का उनर से जिनके पास इस तरह की पोधेक जिनको आप देखके अच्छले में पढ़ जाएंगे पाउजी आपका पर्चे क्या है कि मारा जुबाहर नाम है युबाहर बिदिए नर्सरी का नाम है क्यां हम दर्द मैंगो प्लांट नर्सरी और यह अपकि है कहां पर मलिह बाद में मलिहाबाद अगर कोई लखनों से आना चाहे तो कैसे अ चार बाग पर उतरेगा जैशन के जो है टेक्सी से या किसी बस से मलियाबाद अच्छा यह कोई जगय का नाम मुझासा मुझासा अच्छा अपना नंबर अभी हम पूछेंगे आप से आपके पास कौन कौन से यूनिक पहुते हैं जो हम अपने सब्सक्राइबर भाईयों को दिखा सकते हैं हमारे पास जो है कुमकार नीबू आपने दिखाई पमारे है है हा और पाद दसेरी है चोसा लेंगला है और अणुनिका अंबिका अपने ापके पास साथ पूसा को फूरी बराइटी अच्छा और अछिआ है जो त्ईलैन और पिलों लोन-ड्रेटी है तरह कि लिजा से समू था भी है आज चाटियात्स यदि मैंगो और कॉन कॉन सी चीज़ आपके पार मॉसंभी है जे सेव है दे संत्रा है अच्छा और अरू भी है अच्छा प्लम है जिसको अलू-बोखारा बोलते है नासपाती है और नागा सारी ब्राइटी जिए बताइए कि आप online करते हैं और मैंगाना चाहे तो अगर कोई मातरा में चार पोधे तीन पोधे मगाना चाहता है तो यह आनलाइन आपको भेज़ देंगे आप अपनी नरसरी हमें घुबाइए आपको बात कौन कौन से पोधे ऐसे लगे हुए जो अपने सब्सक्राइब भाईयों को दिखा सकते हैं यह मिल्कुल आई एचलिए और यह कौन से पोधे आपके लगे पौली तिन में कौश्व रटेड़ यह कौमकाड नीवु पॉली तिन लगा देखे भाई और यह किते इंची पॉली तिन के लगा हुआ है यह होगा कर्यब पाच्छे मेने ओगए पांचा थंड़ा अचा थंड़ा अचा थंड़ा पाउदे कफिए बांग मैंगो देखी भाइब इनके पास काटिमोन मैंगो यह देखिए यह देखिए यह देखिए काटिमोन मैंगो आप लोग ने अगर पाउदे में लगा वा नहीं देखा आपको आपको भाया तहां था लेगा अगा नहीं जाना चाहते हैं परियर इतना भारी पौदा नहीं जापाएगा इसके लिए आपको खुद आना पड़ेगा नर्सरी में मैं लाश्ट में पूरा इनका लिंक दे दूंगा वहां से आप देख सकते हैं कि इतने बड़े यह लगबा इसका वर्जन चालीस किलो होगा जाने को चल जाएगा पर रेट बहुत जाएदा हो जाएगा और आपके पास क्या चीज़त हैं दिखाईए दरा मकुत आपको और यह मेंगो है अच्छा यह कौन सा मेंगो है यह 15 अगस्त मैंगो है, अच्छा 15 अगस्त मैंगो है, यह आपको अभी एक ऐसी चीज दिखा रहा है, यह तम यूनिक चीज, जो आपको किसी नर्सरी में देखने को नहीं मिलेगा, यह 15 अगस्त मैंगो का छोटा पहुदा, देख लिजे, इनके पास अभी दिखाऊंगा एक मैंगो यहां पर इन्हों ने इसके अंदर बंद करके रखा हुआ है, और एक मैंगो यह देखे, यह 15 अगस्त मैंगो है, अच्छा इसका आपका यह 15 अगस्त मैंगो है, इसका नाम आपने क्यों रखा है, पंदरा अगस्त मैंगो इस वेद रखा है, यह 15 अगस्त मैंग इसका नाम पंदरा अगस्त मैंगो रखा इसका बड़ा पोधा भी अपने सुना आपके पास लगा हुआ है अच्छा उसमें उसमें फल लगे हुए जड़ा दिखाईए चलके अब देखिए इतनी उमर में लगभक सतर साल प्लस ज्यादा हो रहे हैं और इसके बाद देख लि उसमें बृधर को बीजाब यह और बार भी आरहा है और यहां पर देखिए यहांपर मेंगो भी लगे है और बार मीचलना देख WILD लिए यहां आट इसका छोटा पौदा के बास मिल जाएगा है अच्छा कित्तय रुपा का छोटा बला चोटा पॉदा तो आप इनसे online all-time mango का पहुदा बंगा सकते हैं जो कि गमले में आपके अच्छा अभी आप वह हमको पहुदा दिखा अच्छा यह पोदे कौन से आपके लगे इसमें कई कई ग्राफ्टिंग हमको दिखा रहे हैं यह मल्टी ग्राफ्टिंग है अच्छा मल्टी ग्राफ्ट आपके बोरी में लगा रखे आपके अच्छा आप लोगों को इस नासरी में कितनी दुरलब प्रजाती के पहुदे देखने को मिले यहां पर यह सब पोदे विक्री के लिए इनके पास इनके पास कोई ऐसा पौदा नहीं है कि आपको पसंद आजा और यह मना कर दे यह जो पोदा आप यहां पर आएंगे और आनलाइन चकर क्या है कि आनलाइन बड़े पोदे नहीं जा सकते चोटे पोदे आपके बीजाएगा चलिया आप दिखाए जरा आमको और क्या दिखा रहे हैं यह देखिए आप जो बता रहे थे कि शिव्क्तिन बड़ा पोदा अच्छा इसलिए भी निए अच्छा उसको आपने इसका पंद्र अगस नाम नहीं एक तो justo कि क्यूं हमें और आप याद को याद दिला इक पिद्फी वह इंगों करा नाम रखकर तो हर घर में याद आपकों से निशानी होगी को दा होगा तो कम से एम याद करेगा यह मैंगो आपके तयार किया गया है कि कहीं और भी मिलता नहीं और कहीं नहीं मिलेंगा देखो निखें किski नर्शरी में आपको यह महें नहीं मिलेगा 15 इसके छोटे पौदे भी आपके बाद मिल जाएंगे तो आपको नकली वराइटी मिल सकती है असली वराइटी के लिए आप जरह दादा अपना नंबर बता दीजिए देख stabilize 558-55 sóloघ और सबस्किन द्रेट अआपने के लिए समप्रार कर सकते हैं पर एक जिए तर देखिए अनपको पूछना सब्सक्राइब रेट पूछना है तो WhatsApp पर बेजिए फोन ज्यादा करने से भी दिक्कत होती है तो इसलिए फोन ना अगर फोन की आपको लगता ही है कि बहुत ज्यादा जरूत है आपको ज्यादा पोदों की आप सकता है तो आप फोन भी कर सकते हैं इसा नहीं है पर फोन सामको 6 बजे के को चंदन की रियाटि दिखा देखाए जर को असलिए तक मिलेगए आपको जल्दी देखने को नहीं हुथ यह नहींतटा सब्सक्राइब यह क्या देखिए बनाना मैंगो बनाब यह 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 मिना जकी वाला यह देखिए वर्ड यह वही महांगो जो इनकर पगीचे में लगा हुआ हुआ वाली बैग में देखिये यह मिया जाकी कि देखिया कितने अच्छे-च्छे मैंगो पाई इन पाउधों को ले जाने के लिए आपको गाड़ी सही आप पड़ेगा तभी आप इनको ले जा पाएंगे तो कि यह बड यहां पर देखिये यह तारे पोवदे इन्होंने पॉली बैग में लगा रखें बड़े-बड़े पर ली बैग में लाल चंदर है यह देखिये इंके पास लाल चंदर मिल जाएगा लाल चंदर पफटें हैं और दादा मलियाबाद के अंदर कि जो स्वाइम अपने पौदे तयार करते हैं इसे फौली हॉस को बनाकर यह देखिए इतना ज्यादा है कौन से पौदे हैं यह सफेज चंदन है यह सब आपको आपको आपने हाँ तयार करते हैं अच्छा अगर कोई किसान आप से चंदन के पौदे लेना चाहे तो बल्क में यहां से लेना जाएंगा पॉली हाउस है और इस तरह बढ़ा पॉली हाउस है और बहुत सारे पॉली हाउस इस तरह से बने हुए और इनके बीघों में नर्शरी है जब आ करेंगे या on-line में जाए तो आप इनसे प्होंदे मिधा सकते हैं जो बजिट करेंगे तो इनके पास बीघों में नर्शरी है जो स्वेम बताया recall मेरे पास हर तरह प्लांट है जिनसे मैं पौदे तयार करता हूं जादा और क्या है आपके पास और यह देखिए यह आपके पास कौन से पौदे इस वह देखा है अच्छा जिसको नाजुक बदन बोलते हैं जी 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 वही होई जोन रेखा नाजुक बदन यह देखिए इसका भी मैंगो बहुत अच्छा होता है गमले में लगाने के लिए बहुत अच्छा पौदा और इसकी खुश्षूरती तो अपने में फेमस है आप बाग में कहीं पर अगये इसको लगाएंगे तो आप को आने के लिए किसान को जाए को जाता है अजितन भी आकर यहां से प Qurदा ले जास अक्टा है अधर form मालिका है अच्छा मालिका टेका सारे पौदे इनके पास लगवार मिल जाएंगे अब देखें यह का उन्से पॉद्ध विराइटी यह मलिका है अच्छा यह मलिका के भी हाइड देखें पौदों के सब पॉली बाग में लगा हुआ पौदा और लगबग एक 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 देड़ इंची मोटे पौदे इनके पास तयार है और दादा और क्या है आपके पा पूछते हैं कि जैसे कि आपके यहां पर इस पाधे में नहीं नहीं पतिया निकल लएए पर इसमें कोई रोग नहीं दिख रहा है विस्के सबस्क्राइब डाल देखें कितने दिन में इस्प्रेय करते हैं यह 15 दिन मैं अच्छा 15-20 दिन में देखिये बाई समझ लिए पं तो इसी तरह से नई नए जो पती आपके मुल जाती है तो बिलकुल शही रहेंगे अच्छे पौदे इसी तरह से आपके चलेंगे वारी इस थोड़ा जयादा लगता है तो परसात पर करना चाहिए जी यह कौँन सा मैंगो जिसमें छोटा छोटा आम लगा लगा है पौली थ सभी कम नहीं है कि अधियर करी 22 एगा थाइस तक पहुंच जाता है है कि अधर से पिलपिल पिला है कि कैसा है आइए डाया रेसा नहीं है यह तेखिए पॉली वैग में लगा हुआ पहुदा है और यह देखें कितनी अच्छी ग्रोथ आप पहुदा लगबग गमले में लगा हुआ है देख लिजिए और कितनी अच्छी ग्रोथ है आप और दिखाईए आपके बस क्या क्या है अपने सब्सक्राइबर भाईयों को पूरा दिखाना चाहते हैं बाग आपका घुमा के यह देखिए यह रेट पालमर देखिए यह रेट पालमर आपने नर्सरी आपने नहीं देखियोगी जो पहुदे गमलों में लगा के रखते हैं के रेडी टू यू जाईए और ले सब्सक्तार बताइड़ ओर आपने दूक्त नशरी था पीशेन के लिए आव झाह आए तो पहुदे ज़ए यह देखिया मियाँ जाए अरे इंके पास वा रिकार्टी जो है न अब राइटी क्या ब्राइटी है ऐसी मलियाबात के अंदर आपको ब्राइटी देखने को नहीं मिलेगी जैसी यह निके पास है यहां पर इनके पास हर तरह की इस बार भिएनले हर तरह की चीज यह देखिए इस आई कि See पालमर इसी फेली अPL भी नहीं से वह प survival वह जो होगा है है और इस मैंत आईके हैं ग्लेस के निचे युद्टी में लगा हुआ है यह भाबा इसमें घूल हो ता यह बहार होता आजका तो मजबूत होता है याह मंधिमी किरता नहीं हाएंनी अचा हर मैंगों जोả परेखा पाउस में जाकि एक पीचि त обяз этंक मिय मैंजाकि के और ददा आपकी वाव भाई नर्सरी घुमने में तो बज़ा आगया एक बार पहधा खरीदना चाहे नहीं लिए और पर इनके आखे विजिट जरूर करना इनकी नर्सरी में घुमने के लिए कि अईसी नर्सरी वह क्या नहीं नहीं हुआ जो आपको ज्यादार नर्सरीयों में नहीं मिलेगी वह दिखाजा हूं कि इनके पूरे बाग में आप जहां भी गुमेंगे आपके चपल नहीं कंदी होगी पूरे में आरधिशीयो भीजिविन मिलेगा आपके चपल नहीं कंदी होगी हुए भी है फंटी ग्रांपिगा यह दोर्ये जो है डिखी घॉर्आ है यह दिखें ग्राप्टिंग चारच पांथे जरूर बिजिट करिएगा देखिए कितना बड़ा मैंगो यहां पर लगा हुआ है देखिए सारी जगे आम खतम हो चुके हैं पर अभी इस नर्शरी में आपको मैंगो देखने को मिलेगा देखिए और कितना बड़ा-बड़ा मैंगो रंगी आपको यहां पर देखने को मिले पांच लूको और इस नर्सरी के अंदर आपको जो मिलेगा जोड डूरा कि मैंने का चपल नहीं गन दी हो कि पूरी नर्सरी के अंदर लूक विछी हुई है तो जब्शी होई है तुछ आधा यहार सी्षी रोड आपने स्वें मनवाया है पूरी नर्सरी में लिए ओध स्टय का पौदा देखिए यहां पर गमले में लगा हुआ है दस ग्राफ्टिंग का पौदा वाकाई में है ना यह बिलकुल अलग नर्सरी बिलकुल मलियाबाद से हटके अभी तक आप लोगों को ऐसी नर्सरी का दर्सन नहीं हुआ होगा जो मैं आपको दिखा रहा हूं गर मलिया आप अगे चल के दिखाएं को यह सेफ की वराइटी नाहीं है और नहीं हो जाता है यह पर भी पाली हौस बना इसमें पढली बना है जाल चंदन लाल चंदन लेगे बड़े बड़े लगा हुआ यहां पर जो यह ड्रैगन फूर्ट है यहां पर ड्रैगन फूर्ट फूर्ट है पिंक है पिंक होगा और यहां पर देखें निजाई गड़ाई चल नहीं है इस तरह से यहां पर आप जैसे यह सब चंदन लगा हुआ लाल चंदन लगा हुआ है लाल आउला है देखिए रेड आउला गमले के अंदर पत्ती से लेकर फल तक एकड़ करें लाल ही लाल तो नरशरी में घूमिए में तो प्रिज़ट करें फिर इसके बाद दादा से बात करिए इनकी जैसी अठी आपको देखने को रही बिलेगी इलिए को अधा और दिखाई है अब कर ते कि इसके बाद बिडियो को आंड करते हैं क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा क्योंकि आपकि नर्शी का तो पर इस नर्शरी का भी उन तो नहीं हो रहा है, कितना इस्तक मोटा है, कितना मोटा पौधा है नाम डक्माई का, और इसका फल बहुत मीठा फल होता है, दादा हम वीडियो का यहीं से खतम करेंगे, क्योंकि आपकी नर्शरी तो भीगों है, हम तो चलते चलते ठक तो फिर कभी दूसरा पार्ड बनाएंगे, हम तब तक आप से लेते हैं विदा, जय हिन, जय भारत, जय किसाथ